दोस्तों, यदि आप Tally Prime सॉफ्टवेयर में शुरुआत से सीरियल वाइज कार्य करना सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल के माध्यम से सीख सकते हैं। इसके लिए आपको यूट्यूब पर मेरे चैनल पर जाना होगा और फिर हैशटैग वन नंबर वाली वीडियो से वीडियो देखना प्रारंभ करना है। सीरियल से आगे की वीडियो देखते जाइए तो आप बेहद आसानी के साथ Tally Prime सॉफ्टवेयर में कार्य करना सीख जाएंगे। और आगे भी मैं Tally Prime सॉफ्टवेयर में वर्क करने से रिलेटेड वीडियोस लगातार अपलोड करता रहूंगा। और यदि आप उनका नोटिफिकेशन चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर लें। दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे Tally Prime सॉफ्टवेयर में हमने जितनी भी सेल की है उस सेल को Party Wise देखना। मींस मींस ये कि सुमित ट्रेडर्स हमारी एक व्यापारिक फर्म है, ट्रेडर्स फर्म है, जिसमें कि हम प्रोडक्ट्स को परचेज करते हैं और सेल करते हैं। अब यहां पर हमने जो भी सेल की है उस सेल में से हम किसी पीरियड के अंतर्गत ये देखना चाहते हैं कि उस पीरियड के अंतर्गत जो हमने सेल की है वो किन किन पार्टीज को हमने कितनी कितनी सेल की है, कंसोलिडेट देखना चाहते हैं तो किस तरह से देखेंगे। जैसे कि मान लीजिए मैं एक अप्रैल से लेकर और इकतीस दिसंबर के बीच में जो भी मैंने सेल की है उसमें मैं ये देखना चाहता हूं कि किन किन पार्टीज को मैंने कितनी कितनी सेल की है और कैश सेल कितनी की है, तो किस तरह से आप उसको देखेंगे। तो दोस्तों, जब भी आपको जरूरत पड़े कि आपने जो भी सेल की है उसको किसी पीरियड के अंतर्गत आपको ये देखना है कि उस पीरियड के अंतर्गत आपने जो सेल की है वो किन किन पार्टीज को कितनी सेल की है, कैश सेल कितनी की है, कंसोलिडेट एक साथ एक ही क्लिक पर देखना चाहते हैं तो किस तरह से देखेंगे, चलिए जानते हैं। गेटवे ऑफ टैली मुख्य मेन्यू है दोस्तों, और हमको पता है कि हमने जो भी आज तक की सेल की है वो हमको मिलेगी सेल्स रजिस्टर में। तो सबसे पहले हम चलते हैं सेल्स रजिस्टर में। सेल्स रजिस्टर में जाने के लिए दोस्तों यहां से हमको जाना होगा डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में। तो गेटवे ऑफ टैली मुख्य मेन्यू से मैंने डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स को सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया। दोस्तों हम आगे डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में। इसके बाद यहां से हमको जाना होगा दोस्तों अकाउंट बुक्स में। मैंने अकाउंट बुक्स को सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस कर दिया, हम आ गए अकाउंट बुक्स में और यहां से हम जाएंगे सेल्स रजिस्टर में। जैसे ही हमने सेल्स रजिस्टर को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस किया दोस्तों, तो यहां पर हमने जितनी भी सेल की है वो सारी की सारी सेल मंथली वाइज हमको यहां पर देखने को मिलती है, है ना। अब यहां पर हमको क्या करना है कि किसी भी मंथ के अंतर्गत यदि हमको ये देखना है कि किसी मंथ के अंतर्गत हमने जो भी सेल की है वो किन किन पार्टीज को कितनी सेल की है और कैश सेल कितनी की है, तो उस मंथ को सिलेक्ट करके और हमको आगे जाना होगा, है ना। इसके अलावा यदि हमको किसी पीरियड के अंतर्गत देखना है, जैसे एक अप्रैल से लेकर इकतीस दिसंबर के बीच में देखना है, तो क्या करना होगा, यहां से कोई भी एक मंथ आपको सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस करना होगा, है ना। तो मैं ये समझ रहा हूं कि मुझे यहां पर एक अप्रैल से लेकर और इकतीस दिसंबर के बीच में मैंने जो भी सेल की है वो सेल मैंने किन किन पार्टीज को की है, कंसोलिडेट जानकारी मिल जाए और कैश सेल की है तो उसकी भी कंसोलिडेट जानकारी हमको मिल जाए। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ से किसी भी मंथ को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस करूंगा। तो मैं यहाँ से अप्रैल मंथ को ही सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देता हूं। तो अप्रैल मंथ में हमने जो भी सेल की है वो सेल हमें इस जगह पर दिखाई दे रही है। अब मैं यहाँ पर क्या करूंगा, पीरियड चेंज करूंगा ना, क्योंकि जिस पीरियड के अंतर्गत हमको देखनी है वो पीरियड मैं यहाँ पर कर दूंगा। तो पीरियड चेंज करने के लिए अल्ट के साथ F2 press किया मैंने कीबोर्ड से, चेंज पीरियड में आ गए। यहां पर मैं कर दूंगा 1 अप्रैल 2021 से लेकर और 31/12/2021 और एंटर प्रेस कर दिया। अब यहां पर क्या हुआ, पीरियड हो गया 1 अप्रैल 2021 से लेकर और 31 दिसंबर 2021। अब यहां पर हमें 1 अप्रैल 2021 से लेकर और 31 दिसंबर 2021 के बीच में जो भी हमने सेल की है वो सारी की सारी सेल हमें यहाँ पर शो हो रही है, चाहे हमने कैश सेल की हो, किसी भी पार्टी को सेल की हो, है ना। अब यहाँ पर सेल तो हमको शो हो रही है, लेकिन हमको कंसोलिडेट जानकारी नहीं मिल रही है। जैसे कि देखिए मनोज ट्रेडर्स को जो हमने सेल की है तो देखिए यहाँ पर मनोज ट्रेडर्स को हमने जो सेल की है वो यहाँ पर शो रही है। इसके अलावा मनोज ट्रेडर्स को मैंने सेल की है वो इस जगह पर शो रही है। और हम नीचे जाएंगे तो देखिए यहाँ पर मैंने मनोज ट्रेडर्स को ये सेल की है, है ना। इसके अलावा मैंने और भी जो सेल की है तो वो क्या अलग अलग तो हमको जानकारी मिल रही है कि मनोज ट्रेडर्स को हमने सेल कितनी की है, है ना, अलग अलग जानकारी मिल रही है, लेकिन कंसोलिडेटेड जानकारी नहीं मिल रही, टोटल जानकारी नहीं मिल रही इस पीरियड के अंतर्गत कि मनोज ट्रेडर्स को हमने टोटल सेल कितनी की है, है ना। तो इस तरह से दोस्तों जब भी आपको ये देखना है किसी भी पीरियड के अंतर्गत कि हमने जो सेल की है उस सेल में हमने किन किन पार्टीज को कितनी सेल की है और कैश सेल कितनी की है, एक ही क्लिक पर कंसोलिडेट जानकारी मिल जाए। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, साइड में बटन बार है, यहां पर आपको एक बटन लिखा हुआ मिलेगा जिस पर लिखा है चेंज व्यू, है ना। तो या तो इस बटन पर क्लिक कर दीजिए या इसकी जो शॉर्टकट की है वो है एच के नीचे दो अंडरलाइन है, यानी आप कंट्रोल के साथ एच प्रेस कीजिए तब भी आप चेंज व्यू जो फीचर है उसका यूज कर पाएंगे, है ना। तो मैं यहां पर चेंज व्यू पर कर देता हूं क्लिक। जैसे ही मैंने चेंज व्यू पर क्लिक किया दोस्तों, हमारे सामने स्क्रीन कुछ इस तरह से अपीयर हुई। अब यहां पर आप देखेंगे तो व्यूज के अंतर्गत आपको लिखा हुआ मिल रहा है एक्सट्रैक्ट, है ना। तो आपको क्या करना है, एक्सट्रैक्ट को सिलेक्ट करके और एंटर प्रेस कर देना है। जैसे ही मैंने एक्सट्रैक्ट को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस किया तो ये देखिए हमको कंसोलिडेट जानकारी मिल रही है किस पीरियड के अंतर्गत, जो पीरियड मैंने यहाँ पर सेट किया है 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 दिसंबर 2021 के बीच में हमने जो भी सेल की है, है ना, वो सारी की सारी हमको कंसोलिडेट जानकारी इस जगह पर मिल रही है। देखिए यहाँ पर सन्ड्री डेटर्स ग्रुप के अंतर्गत जो हमने सेल की है वो की है चौबीस लाख उनतालीस हजार पचपन रुपए की टोटल सेल, है ना, क्योंकि जो भी हमारे डेटर्स पार्टी हैं उनको हमने सन्ड्री डेटर्स ग्रुप के अंडर ही लेजर बनाया है, ग्रुप दिया है सन्ड्री डेटर्स। तो सन्ड्री डेटर्स ग्रुप के अंतर्गत हमने जो सेल की है वो की है चौबीस लाख उनतालीस हजार पचपन रुपए की। अब अलग अलग हमको यहाँ पर जानकारी मिल जाएगी कि देखिए यहाँ पर दीपक ट्रेडर्स को हमने कितनी सेल की है, तो ये देखिए दीपक ट्रेडर्स के सामने यहाँ पर शो हो रहा है दो लाख सत्तासी हजार पांच सौ उनचास रुपए। तो दीपक ट्रेडर्स को हमने दो लाख सत्तासी हजार पांच सौ उनचास रुपए की सेल की है। इसी तरह से यहाँ पर जो भी हमारी डेटर्स पार्टियां हैं उनके नेम आ रहे हैं और उनके सामने डेबिट अमाउंट शो हो रहा है और वो जो डेबिट अमाउंट शो हो रहा है वो हमें कंसोलिडेट जानकारी मिल रही है कि हमने किसी भी डेटर्स पार्टी को कितने की सेल की है। जैसे कि देखिए यहाँ पर मोहन किराना स्टोर को मैंने सिलेक्ट किया है और मोहन किराना स्टोर के सामने देखेंगे यहाँ पर तो आपको शो हो रहा है। देखिए मोहन किराना स्टोर के सामने देखेंगे तो यहाँ पर छह लाख सत्ताईस हजार साठ रुपए की हमने सेल की इस पीरियड के अंतर्गत। और इसको जब हम सेलेक्ट करके एंटर प्रेस कर देंगे तो ये हमको जानकारी मिल जाएगी कि जो छह लाख सत्ताईस हजार साठ रुपए की मोहन किराना स्टोर को हमने इस पीरियड के अंतर्गत सेल की है वो कैसे कैसे सेल की है, वो सारी की सारी जानकारी हमको इस जगह पर मिल रही है। और एंटर प्रेस करेंगे तो वाउचर एंट्री में भी हम आ जाएंगे और यहाँ पर आप मॉडिफाई करना चाहें तो मॉडिफाई भी कर सकते हैं, ठीक है ना। एंटर प्रेस किया था मैंने, इस जगह पर आ गए थे। अब मैं एस्केप की प्रेस करता हूँ, फिर से इस जगह पर आ गया। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक ही स्क्रीन पर ये सारी की सारी जानकारी मिल रही है कि आपने जो भी सेल की है वो सेल किस किस पार्टी को कितनी की है, कंसोलिडेट जानकारी मिल रही है। इसके अलावा नीचे देखेंगे तो यहाँ पर देखिए cash in hand, cash sale जो हमने की है वो भी हमको इस जगह पर शो हो रही पांच लाख इक्यानवे हजार पिचहत्तर रुपए और बीस पैसे की हमने सेल की है कैश सेल। देखिए कैश यहाँ पर शो, शो रही है, कंसोलिडेट जानकारी हमको मिल रही है कैश सेल की। इसको जब हम सेलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो इस पीरियड के अंतर्गत हमने जो भी सेल की है, अल्ट के साथ एफ वन प्रेस कर देते हैं कंडीशन करने के लिए। ये देखिए तो यहाँ पर एक अप्रैल से लेकर और इकतीस दिसंबर के बीच में हमने जो भी कैश सेल की है वो सारी की सारी कैश सेल हमको इस जगह पर शो हो रही है। और टोटल देखेंगे तो सबसे नीचे आपको लिखा हुआ मिलेगा पांच लाख इक्यानवे हजार पांच सौ पिचहत्तर रुपए बीस पैसे, है ना। तो इस तरह से कंसोलिडेट हमको एक ही क्लिक पर सारी जानकारी मिल रही है। इसके अलावा यहाँ पर हम ये देखना चाहते हैं कि हमारा सेल्स अकाउंट कितने से क्रेडिट हुआ है, तो वो भी इस जगह पर शो हो रहा है। सेल्स अकाउंट के अंतर्गत जो हमारा सेल्स का लेजर है वो सत्ताईस लाख पचास पचास हजार चार सौ बानवे रुपए बासठ पैसे से क्रेडिट हुआ है। और ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंतर्गत दो लाख अस्सी हजार एक सौ अड़तीस रुपए अट्ठारह पैसे शो हो रहा है। यानी हमारा ड्यूटीज एंड टैक्सेस के जो भी लेजर हैं, है ना, वो दो लाख अस्सी हजार एक सौ अड़तीस रुपए अठारह पैसे से क्रेडिट हुए हैं। इसको सेलेक्ट करके जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर आपको पता चल जाएगा CGST, SGST और IGST के बारे में भी कि CGST का लेजर जो है वो कितने से यहाँ पर क्रेडिट हुआ है। देखिए एक लाख नौ हजार पाँच सौ उनतालीस रुपए और नौ पैसे से यहाँ पर CGST का लेजर क्रेडिट हुआ है। और IGST का लेजर देखेंगे तो IGST का लेजर इकसठ हजार साठ रुपए से यहाँ पर क्रेडिट हुआ है, ये भी हमको शो रहा है। और राउंड ऑफ जो हमने किया था, राउंड ऑफ का लेजर लगाया था, तो वो भी हमको यहाँ पर जानकारी मिल रही है। और जो भी जानकारी और चाहिए हमको तो उसको हम सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे। जैसे कि देखिए यहाँ पर IGST है, करंट लाइबिलिटीज के अंतर्गत, ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंतर्गत IGST का लेजर सेलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो IGST का लेजर कब कब क्रेडिट हुआ है, किस किस सेल में क्रेडिट हुआ है, तो वो आपको इस जगह पर जानकारी मिल जाएगी। और नीचे देखेंगे तो इकसठ हजार साठ रुपए यहाँ पर शो हो रहा है ना। तो अब फिर मैं इस जगह पर आ गया।
तो यहाँ पर दोस्तों आपने देख लिया कि किस तरह से हम एक ही क्लिक पर ये सारी जानकारी ले पा रहे हैं कि किसी पीरियड के अंतर्गत हमने जो भी सेल की है वो सेल हमने किस किस को और कितनी कितनी की है। इसके अलावा इस जगह पर हमें, और यहाँ से आप पीरियड चेंज करेंगे तो पीरियड चेंज करेंगे तो आपको यहाँ से भी आप पीरियड चेंज करके और जानकारी ले सकते हैं। ये नहीं है कि आपको बैक जाना होगा फिर वहां से आप पीरियड चेंज करें। अब जैसे हमने पीरियड चेंज करके यहाँ पर आए थे 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 दिसंबर 2021। अब मैं यहाँ पर देखिए ना, 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 दिसंबर 2021 के बीच में जब आप देखेंगे तो यहाँ पर नीचे शो हो रहा है तीस लाख तीस हजार छह सौ तीस रुपए बीस पैसे डेबिट अमाउंट शो हो रहा है, यानी जो सेल हमने की है वो तीस लाख तीस हजार छह सौ तीस रुपए बीस पैसे की की है, ठीक है। कब? 1 अप्रैल से लेकर 31 दिसंबर के बीच में। अब यहीं से मैं अल्ट के साथ F2 press कर देता हूं और 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2022 कर देता हूं, ठीक है ना। यहीं से मैं पीरियड चेंज कर देता हूं और एंटर प्रेस करता हूं। तो देखिए अब हमारे पास जो सेल की जानकारी मिल रही है वो 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2022 के बीच में मिल रही है और इस पीरियड में जो हमने सेल की है वो की है चौंतीस लाख नौ हजार तीन सौ अट्ठावन रुपए चालीस पैसे ग्रांड टोटल में हमको डेबिट अमाउंट के सामने मिल रहा है। और अब जो हमें जानकारी मिल रही है सन्ड्री डेटर्स के अंतर्गत हमने जिन जिन को सेल की है वो अब जानकारी मिल रही है हमको 1 अप्रैल 2021 से लेकर 31 मार्च 2022 के बीच में हर पार्टी के अंतर्गत, है ना। तो यहीं से हम कोई भी पीरियड चेंज कर सकते हैं। अल्ट के साथ F2 press करके यदि हम 1 अप्रैल से लेकर यहाँ पर, है ना, और 31 अक्टूबर कर देते हैं तो 1 अप्रैल से लेकर 31 अक्टूबर के बीच में देखिए हमको जानकारी मिल गई कि उनतीस लाख छियालीस हजार इक्यासी रुपए बीस पैसे की हमने सेल की है, ग्रांड टोटल में डेबिट अमाउंट हो रहा है ना। और 1 अप्रैल 2021 से लेकर और 31 अक्टूबर 2021 के बीच में हमने किस किस पार्टी को कितनी कितनी सेल की है वो हमको जानकारी मिल रही है। कैश सेल कितनी की है वो जानकारी भी हमको मिल रही है। सेल्स का जो हमारा लेजर है वो कितने से क्रेडिट हुआ है वो इस पीरियड के अंतर्गत हमको मिलेगा। ड्यूटीज एंड टैक्सेस के अंतर्गत CGST, SGST और IGST के लेजर कितने कितने अमाउंट से क्रेडिट हुए हैं वो हमको जानकारी यहाँ पर मिल रही है। और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंतर्गत राउंड ऑफ लेजर भी यहाँ पर हमको शो हो रहा है। तो इस तरह से दोस्तों आप किसी भी पीरियड के अंतर्गत आकर ये जानकारी इस जगह पर ले सकते हैं। और ये जो आपको एक बात और यहाँ पर ध्यान सम, समझ लें आप, जैसे कि सन्ड्री डेटर्स के अंतर्गत मान लीजिए मैं यहाँ पर दीपक किराना स्टोर को लेता हूँ, तो दीपक किराना स्टोर को देखिए कौन सा यहाँ पर अमाउंट उठकर आएगा, लास्ट अमाउंट इनवॉइस जो वैल्यू वो उठकर आएगी। जैसे कि यहाँ पर सबसे पहले मैंने दीपक किराना स्टोर को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस किया तो है ना, तो ये देखिए 1 जुलाई को मैंने इनको सेल की है ना, और जो सेल की 98 नंबर वाउचर नंबर था और जिसकी वैल्यू है तिरासी हजार तीन सौ अट्ठाईस रुपए। जब एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए तिरासी हजार तीन सौ अट्ठाईस रुपए कौन सा अमाउंट है, सबसे लास्ट अमाउंट, नीचे देखिए सबसे लास्ट अमाउंट है, यानी इनवॉइस वैल्यू आपको इस जगह पर शो होगी जितने की आपने सेल की है टोटल, है ना। तो इनवॉइस वैल्यू आपको इस जगह पर शो हो रही है सारी जो भी पार्टियां उनके अंतर्गत। तो दोस्तों मैं समझता हूं कि आज का टॉपिक आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, धन्यवाद। और एस्केप की प्रेस करके हम फिर से आ जाते हैं गेटवे ऑफ टैली मुख्य मेन्यू पर।